इस वीडियो में हम एक्जाम की दृष्टी से सिर्फ इंपॉर्टेंट्स पॉइंट्स को कवर करेंगे जिनसे प्रश्ण पूंचे जाते हैं अगर कॉंसेट क्लियर हो जाएगा तो आंसर कभी भी गलत नहीं होगा और इस इंप्रियोलोजी से हमेशा तीन से चार कुश्चन तो एक्जाम में आते ही आते हैं तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझ लीजेगा इस विडियो में हम टाइप सॉफ एक्स, क्लीवेज, वीवीपैरस क्या होते हैं, ओवीवीपैरस क्या होता है, मौरूलेशन, ब्लैस्टूलेशन और गैस्टूलेशन स्टेज के बारे में डिसकस करेंगे सबसे पहले जान लेते हैं, इम्डियोलोजी क्या है, इसके अंतरगत हुए सभी परिवर्तन आ जाते हैं, जिन से एक ओवम या फिर एक फर्टिलाइजड मतलब ओवम या फिर जाइगोट, एक एडल्ट में रूपांतरीत हो जाता है, ठीक है, एक फर्टिलाइजड ओवम या फिर एक जाइगोट, एक एडल्ट में रूपांतरीत हो जाता है, अब इसके आगे हम डिस्कस करेंगे कि अंडे कितने प्रकार के होते हैं, यानि कि क्लासिफिकेशन आफ एक्स, अंडों के प्रकार कितने होते हैं, तो यहाँ पर देखिए, अंडों को तीन प्रकार से क्ला पीतक के वित्रण के आधार पर और तीसरा है based on cell अंडे के कवच के आधार पर तो यहां पर हम दो प्रकार के जो अंडों के प्रकार हैं उसके बारे में discuss करेंगे सबसे पहला है amount of york पीतक की मात्रा के आधार पर यानि कि अंडे में जो york है कितनी quantity में present है तो इसको भी हम चा एलेसिथल एक क्या होते हैं हिंदी में इसको कहते हैं आपीत की अंडे यानि कि ऐसे एक जिन में york absent रहता है यह किस में होता है जैसे कि human एक जो मनुष्य का अंडा है उसमें york absent रहता है जैसे कि इस डाइग्राम से हम समझ सकते हैं दूसरा टाइफ है Microlacithal एक इसको हिंदी में कहते हैं सूच में पीत की अंडे यानि कि ऐसे एक जिसमें york बहुत सूच मातरा में पाया जाता है ठीक है यork found in very little quantity और यह किस में होते हैं जैसे कि sea urchin हो गया starfish हो गया इनके जो अंडे होते हैं वो Microlacithal एक कहलाते हैं इसके बाद है Microlacithal एक इनको कहते हैं Microlacithal एक को मध्य पीत की अंडे यानि कि मध्यम मातरा में तीक है जैसे कि इस diagram से समझे ना तो बहुत कम है ना बहुत जादा है मध्यम मातरा में जो यौक है वो उपस्थित रहता है तो यह किस में होते हैं जैसे कि amphibians हो गया पेट्रोमाईजन हो गया और lungs वाली जो फीस हो गई उनके जो अंडे होते हैं वो कहलाते हैं इसके बाद है polylacithal egg या इसी को कहते हैं microlacithal egg तो इसमें क्या होगा कि जो यौक की मातरा होगी वो बहुत जादा पाई जाएगी हिंदी में इसको बोलेंगे आतिपीत की अंडे यानि कि बहुत जादा मातरा में जो है यौक पाया जा रहा है और यह किसमें होता है जैसे कि reptiles हो गया, birds हो गया और अंडे देने वाले mammals हो गया, इनके जो अंडे होते हैं वो polylacithal egg या फिर microlacithal egg कहलाते हैं जैसे कि इस diagram में देखिए यह अतिपीत की है यानि कि यौक की मातरा बहुत जादा है इसके बाद है based on distribution of york अब हम यहाँ पर जो दूसरा प्रकार है वो है पीतक का जो वित्राण है यौक जो है distribution के आधार पर हम इसको पढ़ेंगे अब तो इसका जो पहला type है वो कहलाएगा आईसो लेसिथल एग या इसी को कहते है होमो लेसिथल एग इसमें क्या होगा अंडे में जो यौक होगा वो समान रूप से वित्रित रहेगा यौक जो है समान रूप से वित्रित रहेगा तो इसमें जो यौक होता है वो समान रूप से वित्रित रहता है और यह किसमें पा photocodates हो गया, herd mania हो गया, branchio stoma हो गया, तो इनके जो अंडे होते हैं, वो कहलाते हैं, isolecithal egg या homolecithal egg, इसके बाद है, telolacithal egg, telolacithal egg क्या होते हैं, york is present at one pole, ठीक है, यह देखे, एक pole पर york present है, तो इस प्रकार की जो अंडे होते हैं, वो कहलाते हैं, telolacithal egg, जैसे की, frog के अंडे हो गया, मेढ़क के अंडे हो गया, यह कहलाएंगे telolacithal egg, इसके बाद है, centrolacithal egg, centrolacithal egg में, इसको हिंदी में कहते हैं, केंदर पीत की अंडा, यानि कि york जो है, किस में present रहेगा, center में present रहेगा, मध्ध में present रहेगा, इस डाइग्राम से समझे, center में present है, तो इस प्रकार की जो अंडे होते हैं, वो कहलाते हैं, centrolacithal egg, और यह किस में पाये जाते हैं, यह insect में पाये जाते हैं, जैसे कि, पाया जाता है तो ये इंसेक्ट में पाया जाता है अब इसके बाद समझते हैं बच्चे देने वाले अंडे देने वाले जन्तु कौन-कौन से होते हैं इनको क्या कहते हैं तो सबसे पहले है ओवी पैरेस ओवी पैरेस का मतलब है अंडे देने वाले जन्तु ठीक है अंडे द यहां पर यह अंडे देने वाले में यह ओवी पैरस हो गया और अगर बच्चे दे रहा है कोई कोई भी एनिमल अगर बच्चा दे रहा है सीधे डारेक्ट अंडे की रूप में नहीं तो उसको कहते हैं वी वी पैरस ठीक है उच्चे स्नेडी के जो मैमेल्स हो गया यानि कि मेटा थीरिया और यो यू थीरिया होते हैं वो क्या करते हैं जीवित की सोरों को जन्म देते हैं तो इन्हें हम कहेंगे वी वी पैरस क्लियर हो गया ओवी ओवी से हो गया अंडा तो यहां पर जो भी अंडे देने वाले होंगे वो ओवी पैरस कहलाएंगे और वी वी पैरस जो बच्चे देंगे उनको वी वी पैरस कहेंगे अब जो तीसरा टाइप है उसको बहुत ध्या में क्या है कि जिन एग में इनक्यूबेशन और हैचिंग माता के सरीर के अंदर ही हो जाता है और यंग का जन्म होता है परन्तु ठीक है बट लग गया यहां पर माता के द्वारा उनका पोशन नहीं किया जाता है ठीक है माता के द्वारा यानि फीमेल्स के द्वारा उनका पो वाइपर सर्फ हो गये ये कहलाते हैं O-O-V-V-Paris इसके बाद आब आता है Cleavage क्लीवेज क्या है ये भी बहुत important point है इससे एक question हमेसा पूछा जाता है हिंदी में कहते हैं इसको विदलन विदलन क्या होता है क्लीवेज सब्द का प्रियोग फर्टीलाइजड एग या जाइगोट में आरंभिक बार बार दोहराय जाने वाले माईटोटिक डिवीजन के लिए किया जाता है जिसके फलस्रूप क्या होता है 2, 4, 6, 8, 16, 32 तथा अधिक डॉटर सिल बन जाती ठीक है 2, 4, 6, 8, 16, 32 ये सब क्या है डॉटर सिल बन जाती जिन्हें क्या कहते हैं कोरक खंड या फिर बलास्टो मियर्स कहते हैं ठीक है अब इसके बाद जो ये क्लीवेज होता है इसके आगे टाइप्स होते हैं तो उसमें से जो इंपोर्टन टाइप है वो हम पढ़ते हैं यहां पे होलो बलास्टिक होलो बलास्टिक में से जो होमो लेसिथल हो गए अलेसिथल हो गए और मीसो लेसिथल एग हो गए उनमें से जाइगोट का तीब्र और पूर्ण विभाजन होता है तो इसे हम क्या कहते हैं टोटल या होलो ब्लास्टिक क्लीवेज ठीक है जाइगोट का तीब्र यानि की बहुत तेजी से और पूर्ण विभाजन हो जाएगा तो इसको हम कहेंगे total या holoblastic cleavage अब इसमें से जो हम आगे पढ़ेंगे वो बहुत important है जो exam में पूछा जाता है question वो होता है unequal holoblastic cleavage और equal holoblastic cleavage तो इसमें से सबसे पहला है equal holoblastic cleavage इसमें क्या होता है कि जो blastomere से वो लगभग समान होता है तब यह total लेकिन equal holoblastic cleavage कहलाता है जैसे इकाइनोडर्म हो गया, amphioxys हो गया, placental mammals हो गया तो इनमें क्या पाया जाएगा equal holoblastic cleavage अब इसके बाद है unequal holoblastic cleavage यह क्या होता है यदि उपर के चार छोटे उपर के चार छोटे micromeres और नीचे के चार योग भरे ब्रहत खंड या इसी को कहते हैं micromeres होते हैं तब इसे हम क्या कहेंगे total किंदू unequal holoblastic cleavage जैसे की amphibians हो गया और फिस हो गया तो यह हो गया unequal holoblastic cleavage और यह question में पूछा जाता है कि amphibian में किस प्रकार का cleavage पाया जाता है तो unequal holoblastic cleavage पाया जाता है इसके बाद है miroblastic miroblastic का मतलब है कि इसमें पूरा जाइगोट को सिकाओं में नहीं विभाजित हो पाता है और इस प्रकार का जो cleavage होता है वो अपोर्ड या फिर आंसिक होता है जैसे कि अधिकतर मचलियां हो गई रेप्टाइल्स हो गई और एवीज हो गई इनमें क्या होगा miroblastic cleavage हिंदी में बोलेंगे अंस भंजी इसके बाद देखते हैं कि जो stages होती है इन stages में सबसे important है पहला morulation morulation क्या होता है कि जब cleavage के फलसरूप सोला या अधिक कोसिकाओं की अवस्था में एक ठोस पिंड बनता है तो इसे हम क्या कहते है morula कहते है और यहाँ पर एक question देखिए यहाँ पर एक question complete हो गया यह आता है question किस प्रकार से आता है इस प्रकार से आता है कि कौन सी ऐसी अवस्था होती है जो एक ठोस पिंड के रूप में बन जाती है उस अवस्था को क्या कहते है उस अवस्था को morulasion यानि की morula कहते है इसके बाद है blastulation blastulation में क्या होता है कोसिका भाजन چलते रहने से कोसिका पिंड के अंदर एक गुहा बन जाती है जो खोखली गेंद या फिर गोला बनाती है जिसे ब्लैस्टूला कहते हैं तो मौरूला हो गई क्या ठोंस गेंद और ब्लैस्टूला हो गई खोखली गेंद तो इसको ब्लैस्टूला कहते हैं इसके बाद है gastrulation gastrulation में क्या होता है कि invagination की व्रद्धी के साथ-साथ blasto seal क्रमसा कम होती जाती है और एक नई gastro seal बन जाती है इस प्रकार से monoplastic जो blastula है वो diploplastic embryo या gastrula में बदल जाता है तो इसको क्या कहते हैं gastrulation या gastrula कहते हैं इसके बाद देखिए सबसे important है अंग विकास यानि कि organogenesis इसमें क्या होता है कि ectoderm, endoderm और mesoderm तीन germinal layer कहलाते हैं और फिर आगे ये चल करके tissues और organs का निर्माण करते हैं तो इस प्रकार से ये stage लगातार चलती रहती है और इनी stage के द्वारा फिर एक जो embryo होता है उसका development आगे बढ़कर के adult के रूप में हो जाता है तो friends, biology के next video को प्राप करने के लिए चैनल को subscribe कर लिजे, video को like और share कीजे